कि हैं आप अब देख रहे हैं आपका चानल श्यवतार बितायुश और इस वीडियो में बात करेंगे रत्नवीर प्रिसियन इंजिनेरिंग लिमिट्ग आई पीो के बारे में तो फ्रेंड्स रत्नवीर प्रिसियन आई पिऊ चार तारिक से छे तारिक के बीच में open होने वाला है company के गरें दुस्तों बात करें तो company 2002 में start होई थी और अतनवीर प्रिसियन इंजिनेरिंग का काम क्या है यह basically company manufacture करती है stainless steel finish sheets, washers, solar roofing hooks, pipes और tubes इनके अगर आपको products दिखाऊँ तो वैसे तो company के चार products main यह आपको देखने को मिलता है लेकिन अगर मैं एक product के बात करता हूँ जैसे solar mounting hooks तो उसमें देखे यह सारे products company जो है वो basically बनाती है तो इस तरीके के products basically यूदाते है जिसमें adapter है, winkle है फिर hammer roofing bolt है, फिर अगला है long roofing hook, इस तरीकी के basically hooks company create करती है company के दर manufacture किये जाते है तो इस तो जो company है वो manufacture करती है यह सब चीजे जिसमें stainless steel based SS यानि stainless steel based products जो है वो basically बनाती है किन के लिए automotive, solar power, wind energy power plants, oil and gas pharmaceutical, sanitary and plumbing instrumentation, electromechanics architecture, building, construction electrical appliances, transportation kitchen appliances, chimney liners और other industries के लिए तो जो यह products है वो काफी various industries के अंदर company basically इन products को distribute करती है इन products को देती है तो ऐसा नहीं कि जो भी products है एक ही जग़ा पे काम आने है ऐसा नहीं है बहुत सारी industries के अंदर basically काम आते है इनके पास इनकी चार manufacturing units भी है इस मेंसे जो दो units है unit first और unit second वो दोस्तो GIDC सावली वरोदरा में located है unit third दोस्तो located है वगोधिया वरोदरा के अंदर और unit four located है GIDC वाटवा एमदाबाद गुजरात के अंदर तो इस इन चार जगव पे दोस्तो company की manufacturing facilities आपको देखने को मिल जाती है और जो company manufacture करती है stainless steel finishing seats stainless steel washers stainless steel solar mounting hooks यह सब दोस्तों बनते हैं unit one पे SS pipes और tubes unit second में unit third और unit fourth के अंदर company dedicated backward integration process करती है और unit third के अंदर company melting unit जहाँ पे steel scrap होता है basically वो जगह उनके लिए रख रखिये unit four पे rolling unit होता है but basically इतना detail में जाने की बात नहीं है but जो company का product है वो basically आपको मैंने बता दिया की होता क्या है अब दोस्तों company ने बताया कि इनको पोर्टफोलियो है इसमें जो SS washers है stainless steel washers है वो कितना add करते हैं वो almost दोस्तों इनका currently offer करते हैं 2500 skill SKUs और of SS washers जिसमें inner ring washers, spring washers, nod lock washers यह सब आ जाते हैं अब अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों इस company के financials के बारे में तो company के financials में आपको एक बात पता चलेगी कि जो growth है वो definitely देखने को मिलिये on in terms of revenue मतलब ऐसा नहीं कि growth नहीं आई है जिसे कि company का revenue था वो 364 करोड का था अगले साल 428 करोड का हो गया फिर 481 करोड का हो गया तो company ने basically growth दिखा ही है revenue terms में company का मुनाफ़ा अगर देखा जाया तो company का मुनाफ़ा भी बढ़ा है 5 करोड से almost 9.48 करोड हम कह सकते हैं close to double लेकिन उसके अगले साल 9-25 करोड हो गया बहुत बढ़िया growth आपको company के profit में देखने को मुनी इसमें भी कोई doubt नहीं है लेकिन एक major problem मैंने notice करी वो है दोस्तों इनकी borrowings के उपर company ने almost दोस्तों जो borrowings है वो 31.203 तक 229 करोड की है अब दोस्तों याद रिखिए को ये company 488 करोड का revenue generate कर रही है और उसपे 229.99 करोड नहीं almost 230 करोड रुपे का अगर debt है करजा है तो अपने अपने company के उपर करजा काफी जादा है क्योंकि company का मुनाफ़ा मातर 25 करोड का है हाँ ये एक ऐसे industry है जहाँ पे working capital जो working capital की requirements है वो काफी जादा रहती है तो इसमें कोई doubt नहीं है कि हाँ company को पैसो की ज़रूद काफी पढ़ती रहती है इसलिए company करजे में debt उठाती है और उससे अपना business को use करती है बट ये बात जरू है कि company के debt कम नहीं हो रहा है company का debt लगातार बढ़ता जा रहा है और काफी तीसी से बढ़ता जा रहा है मतलब ये थोड़ा सा चिंतास वाली बात है अब कुछ company के positive कुछ negatives क्या रहा है सबस्वेले में बात कर लेता हूँ तो इसका positive क्या है company के strength में ये है कि पहला तो ये है कि company के consistent financial performance रही है मतलब ऐसा नहीं कि company की growth नहीं देखने को मुली है in terms of revenue, in terms of profit अब आपको मैंने दिखाया कि company के profitability में आपको increase देखने को मुला है तो revenue में भी increase देखने को मुला है तो company की growth है ऐसा नहीं कि एक साल growth देखने को मुली है तो दूसरे साल company ने खराप production कर दिया फिर teacher उपर चले गई नहीं, consistent रही है यानि growth company की एक linear way में रही है दूसरी बात क्या है कि कुछ ही companies है जो उस तो backward integration model पे काम करती है लेकिन इस company ने इस model पे काम करके भी अपने return on investments को maximize किया है तो एक बहुत बड़ी बात है इस company का major revenue भी आया था वो backward integration से आ गया था और backward integration बहुत मुश्किल होता है तीसरा यह है कि जो इनका product fine application है across various industries वो भी काफी बढ़िया है diverse product mix और wide customer base है इनका और पाच ही चीज़ यह है कि इनकी जो management team है वो काफी experience है विल्ब काफी समय से यही business कर रहे है और इन सब के अंदर काफी उनका अगें यह business कर रहे है तो उनका काफी experience भी बढ़ता दार है risk क्या है? risk यह है कि दोस्तो market demand for steel आपको पता ही कि देखें metal companies का हालत काफी खराब हो गया था markets में भी आपको पता ही है वो बड़ी बड़ी companies हो Tata Steel हो, Vidanta हो JSWO, अभी इतना अच्छा production नहीं कर पा रहे थे, reason क्या था? reason simple था कि demand नहीं थी तो याद रखिए यह एक ऐसा sector है जहाँ पर volatility, economic conditions बहुत impact करता है company के business को दूसरा यह है कि इनका जो dependent है domestic sales पे वो काफी जादा है और उसमें भी कहाँ पे western और northern zones के अंदर वहाँ से company का इतना जादा concentration है कि अगर वहाँ से company business नहीं कर पा या फिर वहाँ से revenue नहीं आया तो definitely company के revenues में बड़ी गिरावट दिखने को मल जाएगी तीसरा क्या है जैसे आपको नहीं होता है बहुत जादा working capital की requirements है इसलिए दोस्तों जो company का debt है वो काफी high दिखता है चौधा यह है कि high volume वाला business है लेकिन इसके अंदर margins बहुत high नहीं होते है high volume और low margin होते है margin मतलब क्या कि जैसे कि आप 100 रुपे के चीज बेच रहे हो तो उस पर आप कितना मुनाफ़ा कमा रहे हो तो इनका 100 रुपे कि अगर यह चीज बेचेंगे तो उस पर मुश्किल संको 10 रुपे बनता है अब कुछ समाच सकते हैं कि कितना low margin वाला business है पाचवा यह है कि negative cash flow भी रहा है past के अंदर यानि company बहुत बार घाटे में भी रही है cash flow में भी negative रहा है दोस्तों यह जो IPO है company अपना IPO price लिका है यह 98 रुपीज पे date show share कुल मिलाकर आपको मिलने वाले हैं total जो issue size है वो 165 करोड का है इसमें से जो 135 करोड है company वो अपने खुद के उपर company के उपर घर्ज करेगी बाकि 30 करोड के आसपास है जो भी fresh issue से पैसा company मनाएगी वो कहाँ खर्च करेगी वो company ने बता है working capital requirements के अंदर यह पैसा जाएगा यह ऐसा नहीं कि company कुछ capital expansion कर रही है या फिर company अपने नई manufacturing units खोल रही है यह नहीं है लेकिन जो working capital है मतलब मैं आपको बता दिया न कि यह business के अंदर पैसा बहुत चीए तो पैसा चीए इसलिए company यह जो पैसा है वो basically working capital requirements के लिए use करेगी और कुछ company ने बताया नहीं कि कहाँ काँए company पैसा खर्च करने वाली बाकि अगर मैं इसके बात करता हूँ कि performance indicators की तो company की दोस्तों market क्या बुजाएगी अब 475 करोड मतलब अभी 470 करोड है return on equity अगर आप देखेंगे तो 29.12% है which is a very good लेकिन जो return on capital employed है वो 12.62% है जो काफी low है वहीं जो debt to equity ratio है वो भी बिलकुल unfavorable है 2.17 और बाकि अगर return on network देखेंगे तो वो ठीक है लेकिन एक question आपके दिमाग में जरूर होगा की company कैसी है company क्या सही है क्या फिर गलात है तो बात simple है कि ऐसे अलब ऐसा नहीं कि यह पहली company जिसके इस तरह की financial indicators है इसके काफी सारे peers है जैसे कि अगर mmforging की बात करता हूँ तो mmforging का आप क्या देखेंगे return on net worth 18 का है बलकि इसका तो 29 का है वहीं अगर मैं बात करता हूँ men and engineering का इसका 24 का है और ratnavir का 29 का है वहीं venus pipes and dues भी हाली में आया था यह company इसका 9.83 का है तो बात simple है कि जो company जिस levels पे अपना IPO लेकर आई है वो levels आई है valuation company high नहीं लेकिया यह बात बहुत अच्छी है लेकिन competitive आपको बता है issue वैसे ही बहुत छोटा है 165 करोड का है उसमें से भी company ने कुछ पैसा तो अपने anchor investors उड़ा लिया जो almost 49 करोड है तो already IPO चोटा उसके उपर और चोटा हो जाएगा तो इस IPO के अंदर पैसा तो बन जाएगा मैं आपको यह कह सकता हूँ company के अंदर बहुत खास बाते हैं नहीं है तो मुझे लगता है कि ठीक टा company अलब बहुत bettering company भी इसको मैं किस basis पर कहूंगी अपना आप में question लेकिन यह है कि हाँ इस company ने जो यहाँ पर listing gain का पैसा बन जाएगा जो अभी current green market है वो है 48 रुपीस 48.98% के आसपरस का premium चल रहा है लेकिन यह कैसा IPO जिसके अंदर subscription अच्छा निकल के आएगा तो यह बात भी ध्यान रखिए allotment मिलना बहुत आसान नहीं है दूसरी बात यह है कि T category का IPO है T category मतलब क्या कि 10 दिन तक दोस्तों यह after listing 5-5% के circuit पर trade करेगा उससे बड़ा circuit नहीं होगा इसका तो वो बात भी आपको ध्यान रखनी है तो यह हाँ यह वो issue है जिसके अंदर lot मिलना बहुत आसान भी नहीं है क्योंकि छोटा सा issue है जल्देल्दी भर जाएगा तो वो बात भी है पर यह है कि हाँ ठीक है अगर listing के लिए पर से लगा तो ठीक है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो इस video में दोस्तों इतना ही था आपको वीडियो बढ़या लगा होगा आपका क्या मानना इस कंपनी को लेकर यह भी मुझे कमें जिक्से में जो दाएगा थैंक्यू फ्रेंट्स लॉचिंग दिस